आज एक छोटी सी कहानी आपको सुनाऊँगा मैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है ये। एना नाम की एक लड़की होती है और वो नाइजीरिया के किसी शहर में रह रही होती है। वहाँ अपनी वो कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के बाद वो अपने जीवन में स्ट्रगल कर रही थी। ना उसके अभी तक शादी हुई थी, ना उसके पास में रहने का अच्छा घर था, ना उसके पास में सारी सुख सुविधाएँ थी। एक दिन क्या होता है कि अखबार में एक न्यूज़ छपती है, एक बहुत बड़ी कंपनी की जो रिक्रूटमेंट है वो आती है और वो उस कंपनी के लिए अप्लाई करती है। फाइनली वो दिन आता है कि जब उसका इंटरव्यू होता है और वो अर्ली मॉर्निंग में बहुत ही नहा धो के तैयार होके वो कंपनी के लिए जा रही होती है इंटरव्यू के लिए और भगवान को बहुत सो मच थैंक यू और भगवान को बहुत बहुत धन्यवाद देती है, भगवान आपने मेरी बात सुन ली, अब मेरी नौकरी लग जाएगी और अब मेरे जीवन की सारी तकलीफें दूर हो जाएगी। पर उसे क्या पता अब अगले पल क्या होने वाला है। जैसे ही वो घर से निकलती है, बस स्टॉप पे पहुंचती है और वो बस का इंतज़ार कर रही होती है। एक मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा, अभी तक बस नहीं आई और धीमे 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 उसकी परेशानियां बढ़ती जा रही है। अब वो ये सोच रही है कि भगवान अब बस क्यों नहीं आ रही, बस को भेजिए, अगर आज मेरा इंटरव्यू रह गया तो मेरे को ये नौकरी नहीं मिलेगी। फाइनली वो एक घंटे के लंबे इंतजार के बाद फाइनली बस आ जाती है। जैसे ही बस आ जाती है वो भगवान कहती है लाख लाख धन्यवाद भगवान, आपने मेरी मदद कर ली। अगर आज आप मेरी पर अगले ही पल जैसे ही बस थोड़ी सी आगे जाती है, बस दुख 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 करके बस रुक जाती है। वो पूछती भैया क्या हुआ? बोला बहन जी बस खराब हो गई है। और फिर कोसने लगती है भगवान ऐसा सब मेरे साथ ही क्यों होता है, सारी प्रॉब्लम मेरे पास में ही क्यों आती है, पहले एक तो बस लेट आती है, बस चल नहीं रही है, मैं कैसे पहुंचूंगी, क्योंकि वो ऑलरेडी दस मिनट लेट हो चुकी है अपने इंटरव्यू से। अब उसे लगा शायद उसको नौकरी नहीं मिलेगी और वो भगवान को ताने मारने लगी, भगवान को कोसने लगी। फाइनली वो भी हिम्मत करते हैं और बाकी सब लोग जो हैं वो लड़ रहे होते हैं ड्राइवर से कि हमें हमारा जो रेंट है, हमारा भाड़ा हमें वापस दीजिए, आपने हमें बीच में उतार दिया। तो वो जो एना लड़की है ना, वो सबसे लड़ने की बजाय अब प्लानिंग करती है कि अब मुझे पैदल ही जाना है, अब बस उसे हेल्प करने वाली नहीं है। फाइनली वो बस से उतर जाती है। जैसे वो रोड क्रॉस करने वाली होती है, एक बुजुर्ग महिला, एक वृद्ध जो महिला है, उसे बोलती है बेटा मुझे रोड पार करवा दो ना, मैं रोड नहीं पार कर पा रही। उसका मन तो नहीं था बट फिर भी वो उसकी मदद करने की इच्छा रखती है और वो उस जो बूढ़ी औरत है उसकी मदद करती है, उसको रोड पार करवा देती है। पर अब क्या था, एना ऑलरेडी लेट हो चुकी है, आधा घंटा लेट हो चुका है। अब वो चाहती है कि वो उस बुढ़िया को, उस वृद्ध औरत को उसे किनारे पे छोड़कर वो चली जाए जल्दी से इंटरव्यू के लिए। पर वो वृद्ध औरत बोलती बेटा मुझे थोड़ा सा ही दूर जाना है, क्या मुझे आप छोड़ सकते हो? एना छोड़ना तो बिल्कुल नहीं चाहती थी क्योंकि वो ऑलरेडी लेट है, बट पता नहीं उसके अंतर मन से आवाज़ आई कि नहीं हमें इसकी मदद करनी चाहिए, और वो उसकी मदद करती है। धीमे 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 वो छोटे छोटे कदमों से होते हुए वो वृद्ध औरत और वो एना दोनों चल रहे होते हैं।
पर एना अचानक से शौक होती है कि वो वृद्ध औरत वहीं जा रही होती है जहां उसे जाना होता है। अब जैसे ही वो वृद्ध औरत, वो जो बुजुर्ग महिला है, उस कंपनी में एंटर करती है और वो शौक हो जाती है कि ये औरत है कौन। तो सामने से एक बंदा दौड़ते हुए आता है जो उस कंपनी का प्रेसिडेंट होता है, क्योंकि वो जो बूढ़ी औरत थी ना, वो उस प्रेसिडेंट की माँ थी। पर जैसे ही वो दोनों आपस में मिलते हैं और वो बड़े खुश होती है और वो बुजुर्ग महिला अपने बेटे से कहती है, बेटा तुम जिस की रिक्वायरमेंट डाली है तुमने, तुम जिस पर्सन को सर्च कर रहे हो कि अपनी इस कंपनी को, अपने बिजनेस को चलाने के लिए आपको एक बहुत बड़े स्ट्रॉन्ग और एक पारिवारिक बंदे की जो आप सर्च कर रहे हैं, वो ये ही लड़की है। फिर वो औरत, वो जो बुजुर्ग महिला है, उसे बोलती है, सॉरी बेटा, आपकी बस को मैंने ही लेट करवाया था। सॉरी बेटा, आपकी उस बस को ख़राब भी मैंने ही करवाया था। और फाइनली आपने इन सब के बावजूद भी आपने मेरी मदद की। आप इतने परेशान थे, इतने तकलीफ में थे, फिर भी आपने मेरी मदद की। इसका मतलब ये हुआ कि आप किसी भी सिचुएशन के अंदर कंपनी का जो है हैंड होल्डिंग नहीं छोड़ोगे। तो उससे कंक्लूजन ये निकलता है साहब कि जीवन में भगवान उसी को प्रॉब्लम देता है जो प्रॉब्लम सॉल्व करना जान सकता है। भगवान उतनी ही प्रॉब्लम देता है जितनी तुम संभाल सकते हो, और भगवान उस प्रॉब्लम के साथ में आपको सॉल्यूशन भी देता है। इसीलिए हमेशा किसी भी बुरे वक्त में घबराएं नहीं और अपने पेशेंस को रखते हुए और तरीके से सोचें, उसका जवाब जरूर मिल जाएगा। इसी प्रकार के motivational और inspirationalvideo के चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।